नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज तीन मुद्दों की चर्चा होने वाली है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में जुड़ी उनकी मां सोनिया गांधी और बारिश में भीगती राहुल की एक तस्वीर। क्या इन दो तस्वीरों से भारतीय जनता पार्टी बौखला गई है? मुद्दा नंबर दो, ये जो बीता हफ्ता था, त्योहारों का मौका था, दुर्गा पूजा, गरबा, विजयदशमी, मगर हमारी मीडिया ने इसमें भी जहर घोलने का काम कर दिया। मुद्दा नंबर तीन होगा मोहन भागवत के जनसंख्या और महिला सम्मान पर बयान, और उसमें साफ तौर पर दोहरे मापदंड दिखाई दे रहे हैं। शुरुआत हम करना चाहेंगे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से। जैसे कि आप जानते हैं, राहुल गांधी इस वक्त कर्नाटक में, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के गढ़ में है और BJP की बौखलाहट बढ़ रही है। राहुल गांधी के साथ उनकी मां जुड़ी, तस्वीरें सामने थी। राहुल गांधी अपने मां के शू लेसेस बांध रहे थे, मां उनके साथ चल रही थी, यानी सोनिया गांधी, और सोनिया गांधी से कह रहे थे कि भैया आपकी तबीयत खराब है, आप गाड़ी में बैठ जाइए। ये जो तस्वीरें सामने उभर कर आई, और खासकर वो एक और तस्वीर जब वो बारिश में भीग रहे थे, BJP में खलबली मच गई है। BJP अपने गिरेबान में झांकना भूल गई है। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत करेंगे उर्मिलेश जी से।
अभिसार, मैं समझता हूं राहुल गांधी ने जिस तरह से इस यात्रा को अब तक संचालित किया है, नेतृत्व उसका किया है, इसका जबरदस्त इम्पैक्ट है। आ, मैं अपेक्षा करूंगा कि जो जनता के इस समय सबसे बड़े मुद्दे हैं, बेरोजगारी है और महंगाई है, इन मुद्दों पर जहां भी वो जाएं इतनी तेजी से लोगों को मोबिलाइज करें उन मुद्दों के इर्द गिर्द कि पूरे देश में उसका एक जबरदस्त संदेश जाए।
क्या इस खबर का पंच? भाषा आप बताइए।
अभिसार, एक बात बहुत साफ है कि यह लोकतंत्र की सकारात्मक इमेज है। जिस तरह की छवि एक नेता की होनी चाहिए, जिन मुद्दों पे उसे काम करना चाहिए, जनता उसे जुड़ना चाह रही है, पहली बात। और मुझे लगता है कर्नाटक में जिस तरह से भाजपा और तमाम उग्र संगठनों ने आज की तारीख में 500 साल पुरानी मस्जिद पर हमला किया, उससे एजेंडा साफ हो गया कि अमन और नफरत के बीच लड़ाई बहुत तीखी हो रही है। कर्नाटक एक टेस्ट ग्राउंड है दोनों ताकतों के लिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि राहुल गांधी के लिए अभी नहीं तो कभी नहीं, उनके लिए चुनौतियाँ बदस्तूर आएँगी सामने और बड़ी चुनौतियाँ होंगी जिसका जिक्र अभी आपने भी किया। D. K. Shivakumar से ईडी पूछताछ कर रही है और आने वाले दिनों में चुनौती और बढ़ेगी। राहुल गांधी की शख्सियत बतौर राजनेता निखर सकती है, मगर जैसे मैंने कहा अभी नहीं तो कभी नहीं। इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। भाजपा का प्रचार तंत्र लगातार हमला बोल रहा था उर्मिलेश जी, जब राहुल गांधी सोनिया गांधी के शूलेसेस को बाँध रहे थे, मगर ये भाजपा का चरित्र हो गया है। राहुल गांधी एक बच्ची का हाथ पकड़ के चलते हैं, उसमें वो लोग अश्लील बयान दे सकते हैं। राहुल गांधी अपनी भांजी के साथ बैठ के उनके हाथों की मेहंदी देखते हैं, उस पर भी अश्लील बयान दिया जा सकता है। अब सोनिया गांधी उनके साथ थी, उस पर भी इनका पूरा प्रचार तंत्र जो है वो बयान दे रहा है। ये भूल गए कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जब अपनी माँ से मिलने जाते हैं, जो एक गैर राजनीतिक शख्सियत हैं, वहाँ पर पहले से कैमरा मौजूद होता है, तो कम से कम BJP को तो यह कहने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं है।
अभिसार, ये तो आप पूरी दुनिया जानती है कि हमारे प्रधानमंत्री जी कैमरा प्रिय प्रधानमंत्री जी हैं। कैमरा उनको बहुत पसंद है और हर गतिविधि कैमरे के इर्द गिर्द रहती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन राजनेताओं में कैमरे का आकर्षण वैसे भी होता है, चाहे कोई भी बड़ा नेता हो, कोई छोटा नेता हो, सब में होता है।
हम्म
मैं ये नहीं कहूँगा कि राहुल जी में नहीं होगा, बिल्कुल होगा, लेकिन राहुल गांधी एक राजनेता के रूप में भारत में जितने राजनेता हमने देखे हैं उसके अगर हिसाब से देखा जाए तो एक डिफरेंट किस्म के राजनेता हैं।
कच्चे राजनेता हैं आप मानेंगे?
नहीं, कच्चे या पक्के की शब्दावली में मैं नहीं कहूँगा, लेकिन इस मामले में थोड़े अलग हैं कि बहुत सारे राजनेताओं की तरह झूठ, फरेब और उसको बहुत ही शानदार ढंग से पेश करने की जो अदा है वो उनमें नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए मैं एक बार आपके शो में कह भी दिया था कि आ, वो इंडियन पॉलिटिशियंस की जो एक जमात है उसमें ऐसा लगता है कि उनको विदेशी किसी विश्वविद्यालय में एमफिल या पीएचडी करने वाले एक एक स्कॉलर स्कॉलर के तौर पे देखा जाए
रिसर्च स्कॉलर के तौर पे।
हम्म।
तो ये बात मैंने कही थी एक बार, मुझे याद आ रहा है।
जी।
तो ये जो राहुल गांधी के अंदर जो सोच है, समझदारी है, वो कई बार वो ट्रांसेंड या, या यूँ कहा जाए ट्रांसेंड बल्कि नहीं, बल्कि यूँ कहा जाए कि जनता में वो सही रूप में नहीं जा पाती है।
हम्म। हम्म।
इस यात्रा में राहुल ने मुझे लगता है कि लोगों को अट्रैक्ट किया है, लोगों के बीच में उनकी सहजता, उनकी स्वाभाविकता, उनकी वो इमेज जा रही है जिस इमेज को भारतीय जनता पार्टी ने पिछले आठ सालों से मटियामेट कर रखा था, उसको दुष्प्रचारित कर रखा था।
हम्म। हम्म। और और वो भी बिल्कुल
जी जी जी।
तो ये एक बड़ी दिलचस्प बात है।
स्वाभाविक, हाँ, और वो बहुत स्वाभाविक अंदाज में। मगर जो मैं जिक्र कर रहा था प्रचार तंत्र का, जो दो तस्वीरें सामने उभर कर आई हैं, Rahul Gandhi भीग रहे हैं मां के साथ, मगर देखिए भाजपा जब प्रधानमंत्री Narendra Modi की उनके मां के साथ तस्वीर पेश करता है, पहले बात तो ये तुलना ही बेमानी है।
बारिश में बारिश में खड़े होकर
प्रधानमंत्री की मां गैर राजनीतिक शख्सियत हैं, आप उन्हें क्यों लाइन में लगवा रहे हैं नोटबंदी के दौरान, या क्यों आप कैमरा भेजकर जो है, हाँ हाँ।
मैं पहले से कैमरा सेट होता है और उसके बाद वो उतरते हैं, जैसा कि दर्शकों ने देखा अभी जो वीडियो है कि भाई मोदी जी बाहर इंतजार करते हैं, कैमरा अंदर जाता है और उसके बाद वो इंटर करते हैं ताकि एक एक क्षण रिकॉर्ड किया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो अभिसार, मुझे लगता है कि एक जो बहुत अहम बात हुई है इस भारत जोड़ो यात्रा में और ये जो छवियां आई हैं इसमें, वो ये है कि एक स्वाभाविक व्यक्ति, अब दिक्कत है कि इतना नकलीपन है, इतना आर्टिफिशियल चीज है कि एक सहज व्यक्ति, एक सहज नेता जैसा होना चाहिए, अगर वह हमें दिखाई देता है तो लोगों को असहज लगता है। मतलब ये सबसे बड़ी विडंबना है भारतीय लोकतंत्र की कि एक नेता, एक ह्यूमन बीइंग, जैसे हम आप सब हैं, उर्मिलेश यहाँ बैठे हैं, अगर वैसा कोई व्यक्ति सामने दिखाई दे जाए तो उसे लोग पप्पू बोलकर पुकारते हैं और मीडिया की पूरी की पूरी एक आर्मी है ट्रोल। इसे कम से कम इस यात्रा में अभी तक Rahul Gandhi तोड़ने में सफल हुए हैं। एक समझदार पॉलिटिशियन के तौर पर एक नेता को कैसे बिहेव करना चाहिए, एक बेटे को कैसे बिहेव करना चाहिए, जो सामान्य तौर पे संस्कार हैं कैसे होने चाहिए, जिसमें आप मीडिया की बात ना करें, सहज ढंग से लोग आ जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरा बहुत अहम बात जो मुझे लगता है, जिस आ, फोटो की बात है, बारिश में भीग रहे हैं, मुझे उसमें सबसे सुखद बात लगी कि इतने लोग बारिश में अंधेरे में खड़े होके एक नेता को सुनने के लिए भी तो खड़े हुए हैं, जहां पे सरकार भाजपा की है।
हम्म। बिल्कुल।
और ये जो अमन और जोड़ने की बात है, क्योंकि आप देखिए कि आज ही के दिन मस्जिद पर लोग घुसते हैं ताकि डाइवर्ट किया जा सके।
हम्म।
ये जो डाइवर्ट करने की और नफरत फैलाने की और दुष्प्रचार करने की टैक्टिस है, उससे कैसे लड़ा जा सकता है बिना किसी बहुत बड़े औजारों से।
क्योंकि बिल्कुल उर्मिलेश जी, चुनौती बेतहाशा है, हम ये ना भूलें, मस्जिद पर हमले का जिक्र यहां पर भाषा ने किया ही है।
ईडी, आज ईडी चल रही है।
आप आप ये ना भूलें कि D. K. Shivakumar और उनके भाई से पूछताछ हो रही है, और D. K. Shivakumar कम से कम जो कर्नाटक लेग है इस यात्रा का, उसमें सबसे अहम किरदार निभा रहे हैं, ऑफकोर्स Siddaramaiah के अलावा। और फिर मीडिया का किरदार, वो बहुत ही एक हास्यास्पद रिपब्लिक न्यूज का वीडियो सामने आया है जिसमें रिपब्लिक ये दावा कर रहा है कि Rahul Gandhi हमारे सवालों के सामने टिक नहीं पाए, और सवाल क्या किए जा रहे हैं, मिस्टर राहुल, मिस्टर राहुल। ऐसी हिम्मत इनकी प्रधानमंत्री जी से नहीं पूछने की होगी, क्या सवाल भी नहीं पूछ रहे हैं।
नहीं, और राहुल के सवाल भी नहीं पूछ पा रहे।
तो देखिए, मेरे ख्याल से दो तीन किस्म की उनके सामने चुनौती है। प्रचार तंत्र, अमित मालवीय, आ, मीडिया की सुपारी, और तीसरा एजेंसीज की दबिश। ये तीनों हैं और ये और उग्र होने वाली हैं।
देखिए, जो मीडिया या टीवी पुरम है वो तो जी, तो ये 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 अगर देखा जाए अभिसार, तो आ, बहुत सारे लोग मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी ताकत जो है उसकी मातृशक्ति, उसका उसका जो मातृ संगठन है RSS है।
<laughs> हम्म हम्म
लेकिन मैं तो अब ये कहने लगा हूं कि सबसे बड़ी अगर कोई ताकत भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार के लिए अगर कोई है तो वो टीवीपुरम है। और ये इतने बड़े संगठन के रूप में काम कर रहा है टीवीपुरम, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती है, क्योंकि गांव-गांव, कस्बे-कस्बे, जिस गांव में RSS का प्रचारक नहीं है वहां पर टीवीपुरम है, और वो बेडरूम तक है, लोगों के झोपड़ी तक है।
हम्म हम्म हम्म। यही नहीं, टीवी के अलावा व्हाट्सएप, मैं आपको एक चीज चीज बताना चाहता हूं और फिर मैं अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक BJP के सांसद से मुलाकात की।
तो या व्हाट्सएप, जी
उन्होंने जानते मुझे क्या कहा? उन्होंने कहा देखिए ये अभिसार, रवीश, ये जो बातें करते हैं ज्यादा से ज्यादा कितने लोगों तक पहुंचेंगी? एक करोड़ लोगों तक। हम व्हाट्सएप के जरिए सत्रह से अठारह करोड़ लोगों से जुड़े हुए हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
ये हमसे सवाल करें तो करें क्या?
और आप देखिए फेसबुक,
भाई गृह मंत्री खुद दावा करते हैं, Amit
हाँ
और मैं
Shah खुद दावा करते हैं कि इतने लोग, 20 करोड़ लोगों तक हम
और मैं
हाँ हाँ
पहुंच सकते हैं, 17 करोड़ तक पहुंच सकते हैं।
और अभिसार मैं आपको बताऊं कि एक और भी चीज़ हमने महसूस की कि सोशल मीडिया पर जैसे हम लोग जो बातें करते हैं, हम तो किसी पार्टी के साथ नहीं है, बिल्कुल साफ खुला खेल फर्रुखाबादी है कि मेरी किसी पार्टी से कोई प्रतिबद्धता नहीं है, विचारों से है।
हाँ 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 बिल्कुल। हाँ
और वो विचार क्या है? जो संवैधानिक हैं, जो समता मूलक समाज, सोशल डेमोक्रेसी, exactly exactly exactly.
हाँ। आप हम तीनों सेक्युलरिज्म में विश्वास करते हैं, संवैधानिक मूल्यों में विश्वास करते हैं।
तो मैं, हमारे जैसे लोग जहां पर सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, जैसे मान लीजिए ट्विटर का या फेसबुक का, हमने ये देखा है कि इन इन प्लेटफॉर्म्स को चलाने वाले जो लोग हैं वो हमारे ही जैसे लोगों तक हमारी रीच केवल रखने रख रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
यानी दूसरा जो हिस्सा है जो एपोलिटिकल है, जो अभी नहीं जानता या जहां पर टीवीपुरम का प्रवेश केवल है, वहां हमें दाखिल नहीं होने दे रहे हैं।
हम्म हम्म मैं मैं एक बात बता दूं, मैं एक स्पष्ट कर दूं यहां पर उर्मिलेश जी क्या कह रहे हैं, यानी कि जो अलग-अलग मोर्चे हैं जिसके जरिए हम अपनी बात करते हैं, उन मोर्चों पर हमारी आवाज को सीमित किया जा रहा है।
ये बड़ी अजीब बात है। जी।
और मैं बहुत ही वैज्ञानिक आधार पर यह दावा कर रहा हूं, कभी अन्य हम कार्यक्रम करेंगे तो उसमें हम जिक्र करेंगे। हम मीडिया की जो बात कर रहे थे, और फिर मैं अपने अगले विषय में प्रवेश करूंगा, त्वरित प्रतिक्रिया चाहूंगा। मीडिया हमेशा से आजाद भारत के इतिहास में भाषा आंदोलनों के साथ रहा है।
हाँ, सरकार को चुनौती देता रहा है, सत्ता को चुनौती देता रहा है।
सत्तर के दशक से साठ दशक के साथ, क्यों? क्योंकि ये आंदोलन हमेशा व्यवस्था को चुनौती देते हैं। यह आजाद भारत के इतिहास में पहली बार हो रहा है जहां आंदोलनों का साथ देना तो बहुत दूर की बात है, और आंदोलन जाहिर सी बात है, राहुल का भारत जोड़ो यात्रा, आप सुपारी लेके चलते हैं, आप जहर बोते हैं, ये एक बहुत बड़ा फर्क है और ये राहुल गांधी की सबसे बड़ी चुनौती है।
क्योंकि देखिए, लेकिन मुझे लगता है कि अभिसार यहीं पर सबसे बड़ी चाबी भी है।
हम्म
भारत जोड़ो यात्रा को जितना भी दबाने की कोशिश किए मीडिया आप नहीं दिखाएं, तीसरे पन्ने पे दिखाएं, चौथे पन्ने पे दिखाएं, लेकिन मजबूरी में ही यहाँ तक कि रामदेव जैसे व्यक्ति को बोलना पड़ रहा है कि मीडिया दिखा रहा है उस शख्स को जिसको वो दिखाना नहीं चाहता। तो अगर एक इवेंट होता, ये हमने पहले भी देखा आंदोलनों के दौरान, चाहे किसान आंदोलन हो चाहे शाहीन बाग हो, और यह तो एक यात्रा है जो तीन हजार पाँच सौ किलोमीटर की है, उसमें मजबूरी में ही ऐसी इमेजेस, ऐसी छवियां आ रही हैं जिनको ये कॉरपोरेट सुपारी किलर मीडिया दिखाने पर, चर्चा करने पे मजबूर है, और इसे पूरी तरह से नजरअंदाज करना उसके लिए लगातार, और मुझे लग रहा है कर्नाटक को लेके बहुत लोग एप्रीहेंसिव थे, लेकिन जिस तरह का रिस्पांस इन तीन राज्यों में मिला है उसमें अगर खबर जमीन पर है तो कॉरपोरेट मीडिया के लिए दबाना और उस पर
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। ठीक है। ठीक है।
और
चर्चा रोक पाना, हंड्रेड परसेंट ब्लैकआउट करना मुश्किल है।
और और कर्नाटक के बारे में बहुत संक्षेप में मैं एक बात कहूं कि कर्नाटक से जो खबरें मुझे मिल रही हैं, हमारे जैसे जर्नलिस्ट को, जिनके बहुत सारे दोस्त वहां पर हैं, पत्रकार और सोशल एक्टिविस्ट, कि कर्नाटक में भी भारतीय जनता पार्टी का जो बेस है वो पूरे राज्य में नहीं है, क्रॉस स्टेट नहीं है, कुछ इलाकों में है।
हम्म। हाँ।
और मौजूदा सरकार इतनी अनपॉपुलर है कि इस यात्रा के बाद Siddaramaiah और शिव, ये शिव कुमार अगर झगड़े न कर दें, जिस तरह के झगड़े राजस्थान में
ठीक है। ठीक है। हम्म। हाँ। वो
नहीं, और यहाँ सरकार,
दिखाई दे रहे
नहीं नहीं, वो बहुत बड़ी
और यहाँ सरकार
हैं, तो वहां
चुनौती है।
तो Congress ही की थी।
पर Congress बहुत अच्छी स्थिति में आ गई है,
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जी।
नहीं, मैं बता दूं, जो जो जिक्र यहां पर उर्मिलेश जी कर रहे हैं वो ये कि Siddaramaiah वर्सेस D.
बहुत अच्छी।
K. Shivakumar, ये दिक्कत है वहां, और वो प्रॉब्लम Congress की तमाम राज्य इकाइयों में है। Siddaramaiah जो एक, एक मास लीडर हैं, D. K. Shivakumar जो हैं वो बिहाइंड द सीन्स एक व्यक्ति हैं, उन्हें दावेदारी पेश भी नहीं करनी चाहिए, मगर आप जानते हैं D. K. Shivakumar जो गांधी परिवार के करीबी और पसंदीदा हैं, मगर अगर उन्होंने Siddaramaiah को नजरअंदाज किया तो इसका खमियाजा अगले साल चुनावों में भुगतना पड़ सकता है।
एग्जैक्टली।
अब हम दूसरे मुद्दे पर आते हैं। दूसरा मुद्दा दुर्गा पूजा, और हमने देखा विजयदशमी के मौके पर जिस तरह की कवरेज हमारे मुख्य धारा के न्यूज चैनल्स ने किया है, वो पत्रकारिता को शर्मसार कर रहा था, धर्म को बदनाम कर रहा था। आपको वो तस्वीर याद होगी जहां पुलिस गुजरात के अंदर पांडाल के अंदर कथित तौर पर पत्थर फेंकने वाले लोगों की पिटाई कर रहा था। न्यूज 18 का वो पत्रकार इसे पुलिस का डांडिया बता रहा था। बात यहां नहीं रुकी, ये वही पत्रकार है जिसने एक झूठी खबर चलाई थी, और वो झूठी खबर क्या थी कि जहांगीरपुरी में जब बुलडोजर चलाया गया था उसी के बदले में अलवर में मंदिर तोड़ा गया। ये हैं अपराधी सोच के वो पत्रकार। इन्होंने पत्रकारिता को बदनाम किया, धर्म को बदनाम किया है, और ये हकीकतें हैं। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत हम उर्मिलेश जी से करना चाहेंगे।
देखिए, जो ये जो आप मीडिया के बारे में अगर पूछ रहे हैं तो ये हालात ये हो गए हैं कि पूरी दुनिया में भारत की जो छवि है, पहले कभी इस तरह से उस पर सवाल नहीं उठाए गए थे जिस तरह से आज उठाए जा रहे हैं। अभी ब्रिटेन में जो वहाँ की मुख्य विपक्षी पार्टी है लेबर पार्टी, उसके टॉप लीडर ने ये कहा कि साहब ये अपने मुल्क में यानी ब्रिटेन में खासकर जो लेस्टर की घटना और यहाँ बर्मिंघम की घटना है उसके बाद हिंदू फोबिया, इससे लड़ना होगा, इसकी इसको हम टारगेट करना पड़ेगा, इस तरह की बातें की जा रही हैं। अब आप कल्पना कीजिए कि भारत की इमेज को कितना धक्का पहुंच रहा है और जो हिंदू धर्म के पैरोकार हैं या समर्थक हैं उनकी कितनी बड़ी भूमिका है हिंदू धर्म के विरुद्ध एक माहौल बनाने में।
भाषा, आप बताइए क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मेरा मानना है कि ये जो काम किया है ये एक क्रिमिनल एक्ट है। ये क्रिमिनल एक्ट दो तरह से है, देश के कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है और देश के खिलाफ है, क्योंकि देश को तोड़ने की साजिश है। हमारे देश के जितने भी त्योहार हैं, तमाम धर्मों के त्योहार हैं, यह अमन और शांति के त्योहार हैं। हम सब जो भारत की बात करते हैं, साझी संस्कृति की बात करते हैं, उसको खत्म करने पर जो आमादा टीम है, नफरती टीम, उसमें मीडिया इस समय टॉर्च बियरर हो गया है, आगे आगे लेके चल रहा है, ट्रोल आर्मी को दिखा रहा है कि तुम क्या करो। ये जो काम है यह देश के खिलाफ, देश को तोड़ने और अमन को खत्म करने का काम मीडिया कर रहा है। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पे?
मेरा पंच इस पर थोड़ा सा इमोशनल है, क्योंकि देखिए जब त्योहार का मौका आता है तो क्या होता है, आप और हम कितने खुश होते हैं, पांडालों में घूमते हैं, दशहरा के वक्त रावण को जलते हुए देखने जाते हैं। ये एक पारिवारिक मौका है, परिवार करीब आता है एक दूसरे की, मगर वो जो पॉजिटिविटी है ना इस मौके से जुड़ी हुई, हमारे न्यूज चैनल्स ने इसे बर्बाद करने का काम किया है, इस तरह का कवरेज करके जिसका असर आम इंसान पर पड़ रहा है। तो चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। उर्मिलेश जी, जिस तरह की कवरेज हो रही थी, और मैं अपने दर्शकों को चाहूंगा कि वो अपने स्क्रीन्स पर देखें, इस तरह की कवरेज तमाम न्यूज चैनल्स पर हो रही थी। बताया जा रहा था कि हमारे गरबा पांडालों में घुसकर हमारे हिंदू लड़कियों को जो है बरगलाया जा रहा है, मुसलमान उनके साथ ये कर रहा है, वो कर रहा है, बिल्कुल हाँ, और ये वो पत्रकार हैं जिन्होंने ये वो तिहाड़ में दिन बताए हैं, ये वो पत्रकार हैं।
पूरा प्रोग्राम था अभिसार, पूरा प्रोग्राम गरबा के नाम पे जिहाद, तिहाड़ में दिन बिताए हैं।
आ, और फिर उसके बाद मुझे याद है जो वो पुलिस पिटाई कर रही थी, पहली बात ये कोई तालिबान, ये कोई 1996 का अफगानिस्तान नहीं है कि आप पिटाई करें इस तरह से बगैर उनका गुनाह साबित किए। चलिए गुनाह साबित हुए तो कानूनन सजा दीजिए, मगर दुख की बात यह कि अंबानी के न्यूज चैनल का पत्रकार उसे डांडिया बता रहा है।
यानी कि आप एक धार्मिक प्रतीक का भी अपमान कर रहे हैं और दूसरा पुलिस की इस एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल हरकत को जायज ठहरा रहे हैं, उसे अमली जामा पहना रहे हैं आप।
अभिसार, आपके सवाल में कई पहलू हैं, लेकिन मैं एक एक करके दोनों पहलुओं पर बात करूंगा। प्रशासन का एक रोल और जो ये जो इस तरह के संगठन है और मीडिया है उसकी। देखिए, त्योहारों का अपने मुल्क में जो हिसाब किताब रहा है उसमें कर्मकांड के मुकाबले आध्यात्मिकता का पुट ज़्यादा रहा शुरू के दौर में।
हम्म।
अब जैसे उदाहरण के तौर पे मकर संक्रांति एक त्यौहार है जिसका नाम हमारे इलाके में खिचड़ी है, और खिचड़ी किसानों का त्यौहार है, आम लोगों का त्यौहार है, लेकिन इस तरह के तमाम त्योहारों को उनकी जो सामाजिकता है, उनकी जो आध्यात्मिकता है, उससे काटकर उनको कर्मकांडी बनाया गया है।
हम्म।
पहली बात, इस दौर में कर्मकांडी से भी आगे उनका आपराधीकरण हो रहा है, उनका विकृतीकरण हो रहा है, एग्जैक्टली एग्जैक्टली मैं वही बता रहा हूं कि इनको मनुष्यता से मनु, मनु, जो मानवीय मूल्य हैं उनसे काट करके और अपने अपने जो इंटरेस्ट हैं, खासकर पॉलिटिकल इंटरेस्ट, कम्युनल इंटरेस्ट, उसके लिए मोबिलाइजेशन का एक मंच बनाया जा रहा है।
हम्म। उनको वेपनाइज किया जा रहा है, पॉलिटिकली वेपनाइज किया जा रहा है।
एक तो ये पहलू है।
हम्म।
अब इसमें दूसरा जो पहलू आपने प्रशासन का पूछा, बहुत चकित करने वाली बात है कि जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं वहां पर ये इसका नंगा नाच हो रहा है, बिल्कुल नंगा नाच।
हम्म।
अभी पिछले दिनों बंगाल, जहां तृणमूल Congress का आ, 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 की सरकार है, वहां हमने देखा कि महात्मा गांधी को आ,
हम्म।
असुरों में डाल दिया।
एक अजीब तरह से पेश किया गया, जैसे कि वो मनुष्य विरोधी हों, जैसे कि वो इनकी संस्कृति के विरोधी हों। हालांकि ये अलग बात है कि जिन प्रतीकों को वो विरोधी के तौर पे पेश करते हैं वो बहुत आम लोगों के हैं। दरअसल असुर एक जाति रही है, एक ट्राइबल कम्युनिटी रही है, और वो वो एक लंबी कहानी है, उस पर हम नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है, संक्षिप्त में।
लेकिन मेरा ये कहना है कि ये जो चीज़ें हो रही हैं पूरे समाज में, इनके पीछे शक्ति है, और वो निश्चित रूप से संघ परिवार के असंख्य जो संगठन काम कर रहे हैं उन लोगों की तरफ से ये चीजें इंजेक्ट की गई हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है, मैं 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 अपने दर्शकों के सामने एक बात रखना चाहता हूं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो सबसे राजनीतिक हथियार, सबसे मजबूत राजनीतिक हथियार क्या है? धर्म है। यानी कि आपको बार बार बतलाया जाता है कि आप हिंदू जो हैं खतरे में हैं, आप हिंदुओं को डराया जाता है कि अगर हम सत्ता से चले गए तो न जाने किन कब्रों से निकलकर औरंगजेब आकर हम पर राज करेंगे, और बार बार धर्म का सहारा। मगर हम देख रहे हैं जब आप धर्म को वेपनाइज करते हैं भाषा, तो फिर आप ये जो विकृतियां हैं, जिस तरह की you know Durga Puja में आप, दुर्गा पांडाल में आप गरबा जिहाद जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे हिसाब से अगर आप एक धार्मिक नजरिए से भी सोचें तो धर्म का इससे बड़ा अपमान नहीं हो सकता। और विडंबना देखिए, यह भारतीय जनता पार्टी की सरपरस्ती में हो रहा है।
जी नहीं, और उसमें भी देखिए कि मुझे लगता है कि अभिसार इस समय जिस समय हम बात कर रहे हैं, इस समय भाजपा और जो नफरती एजेंट हैं, ये जो अलग अलग चेहरों में नफरती टट्टू दिखाई देते हैं हमको, ये हर मौका, एक भी मौका छोड़ना नहीं चाहते हमारे जीवन का जहां हम खुश, शांति, प्रेम से, मतलब मुझे लगता है कि इन्हें बहुत नफरत है भारत के मुस्कुराते चेहरे से, भारत की महिलाओं का प्रफुल्लित होकर डांस करने से।
हम्म। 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 हम्म।
उनको लगता है कि इन्हें हम आतंकित करें, इन्हें हम डराएं, वरना गरबा को इस तरह से, और गरबा को पिछले कुछ समय से ये लगातार टारगेट करके बता रहे हैं कि उस पर हमला हो रहा है।
हम्म।
यहाँ पे एक और बहुत अहम बात है कि ठीक उसी समय जब अमन के जो गरबे थे, नवरात्र थे, मुस्लिम इलाकों में जहां मुस्लिम संगठनों ने ऑर्गेनाइज किया, उसे इस कॉरपोरेट नफरती मीडिया ने नहीं दिखाया।
हम्म।
जब आप यूरोप में या दुबई में लुलु मॉल में डांस करते हैं, डांडिया डांस होता है, तब आप ये बताना भूल जाते हैं कि ये मुस्लिम ओनर है इसका जो डांस करने दे रहा है।
हम्म। बिल्कुल सही बात है।
तो ये जो साझी संस्कृति दुनिया भर में हमारी है, उस पर हमला। और दूसरी बड़ी बात, धर्म के नाम पर महिलाओं को टारगेट करना। जैसे ही आप गरबा जिहाद कहते हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पे आप मान के चल रहे हैं कि जो औरतें डांस करने जा रही हैं वो इतनी बेवकूफ हैं कि कहीं भी चली जाएंगी।
हम्म। हम्म।
तो दिमाग में जो सॉफ्टवेयर है, वो सॉफ्टवेयर ये बैठा हुआ है कि ये औरतें हैं और उनको इतना डर है कि औरतें बहुत सुंदर लग रही हैं, डांस कर रही हैं, प्रफुल्लित हैं।
हाँ।
मुझे लगता है कि इन तमाम लोगों को और मीडिया को हंसता हुआ भारत, मुस्कुराता हुआ भारत, डांस करता हुआ भारत, आह्लादित भारत पसंद नहीं है।
ठीक है।
वे सिर्फ नफरत, नफरत और नफरत परोसते हैं, हमारे त्योहार को खराब करते हैं।
बिल्कुल भी पसंद नहीं। हाँ। ठीक है।
अभी सारी।
अरे आप अपने भविष्य को बर्बाद कर रहे हैं, आप अपने परिवार की सुख शांति को बर्बाद कर रहे हैं। और आप जानते हैं सबसे दुखद बात यह है कि अभी हाल ही में Supreme Court ने नफरती मीडिया, नफरती न्यूज डिबेट्स पर टिप्पणी की थी कि ये न्यूज एंकर्स धीमा जहर हैं। उस कड़ी टिप्पणी के बावजूद मुझे लगा कुछ अंकुश आएगा इस मीडिया पर। उस टिप्पणी में Supreme Court ने यह भी कहा था कि भाई सरकार सामने आए, मोदी सरकार क्यों बच रही है इससे? सरकार सामने नहीं आई और इन्होंने एक और नई हद पार कर दी, खासकर इन आठ पांच दिनों में हमने जो कवरेज देखा है, Supreme Court की टिप्पणी के बावजूद ये सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं।
देखिए अभी सर, उसकी वजह यह है कि जो ये गरबा जिहाद जैसे है, ये जहाँ भी इस तरह की चीज़ें देखते हैं उसमें जिहाद जोड़ देते हैं। आपको याद है कोरोना जिहाद हुआ था एक, हाँ, तबलीगी जमात उस समय जब आया था मामला, सारा झूठा।
हम्म। हाँ। अच्छा, आपको याद है वो जिस तिहाड़ पत्रकार की हम बात कर रहे हैं, उसने एक शो किया था व्हाट्सएप फॉरवर्ड पर, पंद्रह या सोलह किस्म के जिहाद, फिल्म जिहाद, संगीत जिहाद, और it was based purely on a WhatsApp forward.
ओ my God,
ये हालत हो गई इन न्यूज चैनल्स
बिल्कुल। तो
क्योंकि इनका
की।
तो इससे इससे ये इससे ये लगता है कि इन लोगों का दिमाग में जहर भरा हुआ है
सॉफ्टवेयर ही नफरत फैलाना है अभिसार, और कुछ नहीं है।
हम्म
और ये न केवल आ, आ, कुछ समुदायों के लिए खतरनाक है बल्कि पूरे भारत के लिए, पूरे समाज के लिए है।
हम्म
और ये चिंता दुनिया के दूसरे मुल्कों में जताई जा रही है।
हम्म
आप विदेश जाते हो, हम भी कभी कभी चले गए, हमने देखा है कि भारत के लोगों की बहुत मेहनत कश लोगों के तौर पे एक इमेज रही है कि बड़े मेहनती हैं।
हम्म हम्म
शुरू में जब लोग गए तो भी, बाद के दिनों में गए तब भी, ठीक है, जात पात का एक आरोप लगता रहा है इंडियंस पर कि ये जातियों में बटे लोग हैं, लेकिन इस बीच में जो इंडियंस पर ये जो आरोप लग रहा है, खासकर यूरोप में, कि ये नफरत, जो हेट और जो फेक न्यूज है, जो अफवाह है, इसको फैलाने वाले लोग हो गए हैं।
ठीक है। हम्म हम्म
और ये बहुत चिंताजनक है मेरे लिए या आपके लिए कि आपके देश की छवि को ये जो परिवार के लोग हैं ये खराब कर रहे हैं, जबकि आपकी इमेज बहुत शानदार हुआ करती थी, खासकर यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में, हर जगह।
हम्म ठीक है। ठीक है। ठीक है। हम्म
विश्वगुरु की इमेज
लेकिन वो
मैं मैं बिल्कुल ये जो बात यहाँ उर्मिलेश जी ने कही है, मैं
गड़बड़ा गई है।
नहीं, लेबर पार्टी के बड़े नेता ने बयान दिया है।
बिल्कुल हाँ नहीं, आप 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 वो बताया बताया आपने, मैं आपको बता दूं, ये जो बात उर्मिलेश जी ने कही है, मैं इसमें बस एक छोटी सी चीज ऐड करना चाहूंगा कि देखिए, भारत जब भी बाहर जाता था तो हमारी जो डेमोक्रेसी है ना, हमारे जो सेक्युलर वैल्यूज हैं, वो हमारे स्ट्रेंथ, हमारी ताकत के तौर पर पेश किया जाता था। इस वजह से भारत निवेशकों के लिए, विदेशी निवेशकों, फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन था। अब जब आप यही सब खत्म कर देंगे, और क्यों खत्म कर रहे हो तुम, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, ये सब तुम क्यों खत्म कर रहे हो? तुमने कभी सोचा है, इसका इस्तेमाल किया है तुमने कभी? तो चलिए हम अब हम बात करेंगे अब तीसरे मुद्दे की, और वो तीसरा मुद्दा है मोहन भागवत का बयान। दो बयान दिए उन्होंने। एक तो उन्होंने महिला सम्मान की बात की है और कहा है कि भाई RSS में हमेशा से ही महिलाओं का किरदार रहा है। हालांकि भागवत साहब ये बता दें कि RSS के इतिहास में आ, क्या अब तक कोई सरसंघ चालक महिला रही है? और दूसरी बात, उन्होंने जनसंख्या की बात की और उसे धर्म से जोड़ दिया। अब जाहिर सी बात है वो वैसे भी उस पर कूद पड़े और फिर उस पर जहरीले डिबेट्स भी चले न्यूज चैनल्स पर। आ, मगर आपको याद होगा साल 2016 में मोहन भागवत ने कहा था कि भाई हिंदुओं को किसने रोका है अपनी आबादी बढ़ाने से। तो ये जो मोहन भागवत जी के जो दो बयान हैं, इसके मायने क्या है, क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत उर्मिलेश जी से।
देखिए, RSS अपने देश में एक बहुत ही अजीब किस्म का संगठन रहा है। पहले अपने को सांस्कृतिक संगठन कहता था, अब खुलेआम राजनीति करता है तो सांस्कृतिक संगठन का दावा नहीं कर सकता। लेकिन उसके ढांचे को अगर आप देखिए तो RSS में एससी, एसटी, माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग, महिलाएं, ओबीसी, इनका टॉप बॉडी में जो उनकी कार्यकारिणी है उसमें कभी कोई रिप्रेजेंटेशन आज तक नहीं रहा। तो 1925 से लेकर आज तक RSS का ये इतिहास है, फिर वो रिप्रेजेंटेशन की बात कैसे कर सकते हैं?
क्या है इस खबर का पंच? भाषा आप बताएं।
देखिए, मेरा मानना बहुत साफ है कि ये ढकोसला है। RSS अपने मूल में और खुद मोहन भागवत अनेक बार बता चुके हैं, बतौर महिला ये बात मैं जोर देकर कहना चाहती हूं कि उन्हें हिंदू औरत से बहुत दिक्कत है, आजाद हिंदू औरत से तो और ज्यादा दिक्कत है, क्योंकि वह खुद अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट में बोल चुके हैं, वक्तव्य में बोल चुके हैं कि शादी और उसके बाद बच्चा पैदा करना, बच्चे को बढ़ाना, ट्रेडिशनल तमाम जो बेड़ियां रही हैं हमारी, जिसे हम बाहर निकलकर बहुत मुश्किल तक इस मुकाम से पहुंचे हैं, उसे वापस मनुवादी समाज में ले जाते हैं। और आज की तारीख में भी वो वही सब बातें कहते हैं, उनके कार्यकर्ता करते हैं। जब उनका कार्यकर्ता रेप करता है, उसका बेटा रेप करता है, तब उन्हें महिला और हिंदू औरत नहीं दिखाई देती। हंड्रेड परसेंट ढकोसला है अभिसार। यह अभिसार क्या है इस पे आपका पंच?
मुझे लगता है कि मोहन भागवत साहब को दोहरा खेल खेलना बंद करना चाहिए। हम जानते हैं कि साल 2025 में 100 साल होने वाले हैं RSS को, मगर हकीकत यह है कि अगर आप चाहते हैं कि समाज में आपकी स्वीकार्यता बढ़े, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर आपको एक सेक्युलर संस्था के तो लोग तौर पर जाने, तो इस दोहरे खेल को बंद कीजिए, दोहरे मापदंड को बंद कीजिए। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मतलब कितनी अजीबोगरीब बात है, आप जनसंख्या की बात करते हैं, आपने उससे धर्म से जोड़ दिया। आपका क्या खेल था वो हम समझ गए। आपने जैसी धर्म से जोड़ा ओवैसी ने रिएक्ट किया और मीडिया को मिल गया डिबेट करने के लिए।
जो वो चाहते थे।
मगर आप खुद अपने गिरेबान में झांकिए ना। आप कुछ दिनों पहले कह रहे थे कि हिंदुओं को किसने रोका आबादी बढ़ाने से, देश की आपको परवाह नहीं है, एजेंडे में आप चल रहे हैं और बात फिर आप जनसंख्या की करते हैं और फिर धर्म से जोड़ते हैं उसको।
देखिए, पहले तो शुरू में बहुत प्रचारित किया गया कि साहब इस देश में हिंदू माइनॉरिटी में आ जाएगा, बहुत ही कम हो जाएगा। अब ये बड़ा हास्यास्पद है कि आप सरकारी जो आंकड़े होते हैं उनको भी नज़रअंदाज करते हैं।
हम्म
भाई अभी तक जो हमारी जनगणना जो लेटेस्ट है वो 2011 की है और 2011 की जनगणना में भारत में मुसलमानों की जो आबादी है जो गिनी जाती है, दूसरी जातियों की नहीं गिनी जाती है, धार्मिक जो अल्पसंख्यक हैं उनकी गिनी जाती है, उसमें 14.2 परसेंट है, 14.2 परसेंट जो हिंदू आबादी है टोटल वो निकलती है उसके हिसाब से 80 परसेंट, सेवेंटी नाइन पॉइंट एट परसेंट है एग्जैक्टली अकॉर्डिंग टू सेंसस।
हम्म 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 ठीक है, हम्म
अब इतनी बड़ी ह्यूज Population के बावजूद अगर कोई कहता है कि इस देश में माइनॉरिटी जो अभी हैं वो मैं मेजॉरिटी को रिप्लेस कर देंगी, तो मैं समझता हूं कि ये हास्यास्पद है, मूर्खतापूर्ण है, अज्ञानता से भरा हुआ है और शरारत भी इसके पीछे है।
हम्म ठीक है।
इसके अलावा और कोई एजेंडा नहीं है।
भाषा भाषा महिला सम्मान पर मतलब भागवत साहब को कम से कम पहले प्रमाणित करना पड़ेगा जब आप ये बोलें कि हमने अनुसुईया काले को सम्मान दिया है। सोच तो हमें दिखाई दे ही रही है, जो सोच चली आ रही है वो तो हमें दिखाई दे ही रही है, वो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बर्ताव में भी दिखाई देती है।
जी
अरे कम से कम प्रमाणित तो कीजिए जो आप ये दावा कर रहे हैं।
जी, और आप आ, कम से कम आ, सिर्फ प्रमाणित ही नहीं, आप जब लोग, आपके लोग इस तरह से रेप में शामिल होते हैं, रेपिस्ट के पक्ष में खड़े होते हैं, रेपिस्ट को माला पहनाते हैं, तब कहाँ चले जाते हैं मोहन भागवत जी?
किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इसे सामान्य नहीं किया है भाषा कि
नहीं नहीं, अब मैं कह रही हूँ, अब आप छोड़िए बाकी, अब BJP को छोड़ दीजिए, BJP को चुनाव लड़ना है गुजरात में।
हाँ। हाँ।
बिल्किस बानो के रेपिस्ट को जब माला पहनाई जा रही थी तब भागवत जी आपको आना चाहिए था। अभी अंकिता भंडारी जो वो तो हिंदू लड़की थी आपके हिसाब से, मेरे हिसाब से तो वो भारतीय लड़की थी, आपके हिसाब से तो भारत हिंदू लड़की थी भागवत जी, तब भी आपको याद नहीं आई।
हम्म। हम्म।
और एक और अहम बात, मुझे लगता है कि ये जो ढकोसला कर रहे हैं आप Population का, जनसंख्या पे, भागवत जी जब आपसे कुरैशी जी मिलने आए थे, पांच मुसलमान गए थे ना आपसे मिलने, आप बहुत प्रेम से उनसे गुफ्तगू कर रहे थे, कुरैशी की किताब पढ़ लेते, वो तो मुस्लिम Population पर ही है, वो तो बताती है कि किस तरह से मुस्लिम Population, मुसलमानों की जनसंख्या में जो वृद्धि है वो हिंदू Population वृद्धि से कम है।
ठीक है। हम्म। जी।
कम है।
ठीक है।
कुरैशी जी की किताब, कुरैशी जी ने किताब नहीं दी, कुरैशी जी अगली बार जाइएगा तो भागवत जी को किताब गिफ्ट कर दीजिएगा कम से कम आप।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और उर्मिलेश आप दोनों का। इंडिया की बात में इस हफ्ते की तीन बड़ी खबरों पर हमने यहां पर धुआंधार चर्चा की। आप सबसे अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि सार्थक चर्चा और बहस आप यही देखेंगे उन मुद्दों पर जिनका सीधा नाता आप लोगों के साथ है। अभिसार शर्मा, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए इजाजत। नमस्कार।